हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे channel let's crack NTA UGC NET पर। मैं Charu Goyal Unacademy के एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका आज के सेशन में। So very good morning to everyone. And दोस्तों, आप ये सेशन देख सकते हैं साढ़े आठ बजे डेली रहता है, Monday to Friday. And Monday to Friday हम स्टडी करते हैं Research Aptitude, और बाकी Saturday and Sunday, like Monday to Friday Research Aptitude और सैटरडे और संडे का जो ये सेशन रहता है वहाँ हम करते हैं मैथमेटिकल रीजनिंग। ओके, सो ये मॉर्निंग सेशंस हैं एट थर्टी ए एम के और यहाँ हम पेपर वन पढ़ते हैं। पेपर टू के लिए दोपहर में तीन बजे सेशन रहता है फॉर द मैनेजमेंट स्टूडेंट्स। अगर आपका पेपर कोड सेवनटीन है, आप मैनेजमेंट बैकग्राउंड से हैं तो आप वो सेशन ज्वाइन कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट आप मेरे साथ हमारी स्पेशल क्लासेस में भी जुड़ सकते हैं। अगर आपने अभी तक वेबसाइट पे नहीं लॉगिन किया है, अनअकैडमी की एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है, तो जल्दी से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। It is very easy to use. Application download करिए, अपना प्रोफाइल बनाइए, लॉगिन करिए मोबाइल नंबर से, फिर उसके बाद अपना कोर्स का सिलेक्शन करिए NTA ugc net. Search box में मेरा प्रोफाइल सर्च कर सकते हैं Charu Goyal के नाम से, और उसके बाद आपको मेरे पुराने जो भी स्पेशल क्लास के सेशंस हैं वो मिल जाएंगे, वहाँ से वो सेशंस आप देख सकते हैं। आपको अगर स्पेशल क्लास अनलॉक के लिए कोड पूछा जाए तो you can use this code C H A R U. Okay, और साथ ही साथ प्लस प्रोग्राम पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, जहां से गेट सब्सक्रिप्शन के थ्रू आप प्लस प्रोग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, जहां सारे टॉप एजुकेटर्स हैं, सभी क्लासेस लाइव हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्स है, लाइव टेस्ट क्विजेज और मिलता है आपको अनलिमिटेड एक्सेस, जैसे paper one, paper two, test series, doubt sessions, revision sessions, ये सब कुछ आपका सिंगल एक ही सब्सक्रिप्शन में हो जाएगा, अलग से फिर कुछ नहीं परचेज करना। Okay, and all the top educators are there on the platform और लाइव क्लासेस हैं। इन केस आपने कोई भी लाइव सेशन मिस किया है तो डोंट वरी, रिकॉर्डेड सेशन भी आपके लिए अवेलेबल हैं। Okay, now you can see many of the top educators are there on the platform. ये मॉर्निंग बैचेस के टाइमिंग्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया साढ़े आठ बजे मेरा सेशन रहता है एंड अदर जो एजुकेटर्स हैं उनके सेशंस आपके सामने हैं, टाइमिंग्स हैं, सब्जेक्ट हैं, आप उस हिसाब से जो है ज्वाइन कर सकते हैं सेशन। और पेपर टू का सेशन जैसे मैंने आपको बताया थ्री पी एम मैनेजमेंट का है, बाकी सारे सब्सिक्वेंट सेशंस आप देख सकते हैं और जो भी एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं वो सेशन टाइमिंग वो नोट डाउन कर लीजिएगा जो भी आपका सब्जेक्ट है। And many of the courses that have already been started on the plus program, so जल्दी से एनरोल कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन के लिए जैसे मैंने बताया गेट सब्सक्रिप्शन के बॉक्स पे क्लिक करना है, ये प्लान्स आप देख सकते हैं। So these are the following plans जो अवेलेबल हैं, फाइव ऑप्शंस आपको मिलेंगे, जो आपको प्लान सूटेबल लगे अपने हिसाब से वो चूज करिए, पे करिए। पे करने के पहले टेन परसेंट का डिस्काउंट आप अवेल कर सकते हैं मेरे कोड के थ्रू। सो, मेरा कोड है सी एच ए आर यू, ये कोड है, इससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। सेम कोड से फ्री क्लास को अनलॉक भी किया जा सकता है, फ्री क्लास जो है स्पेशल क्लास वो अनलॉक कर सकते हैं आप।
अपार्ट फ्रॉम दैट आप आ, क्योंकि देखिए प्राइस हाइक का मैंने ऑलरेडी बताया है, तो ये जो नए प्राइसेस हैं ये आने वाले हैं जल्दी से, उसके पहले ही आप अपना सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। चलिए अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ जल्दी से दोस्तों। मेरा नाम Charu Goyal है, नेट क्वालिफाइड हूँ, टू एंड हाफ ईयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है मुझे। Currently, I am pursuing my PhD. Before that, I have completed my MBA and I too have the research papers that are published in the Scopus Index Journal. Okay, so uh, last time जो अभी हमारा सेशन था उसमें मैंने आपको पढ़ाया था, हम non probability sampling sampling techniques पढ़ रहे हैं। तो नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग टेक्निक में हम लोगों ने सिंपल रैंडम सैम्पलिंग पढ़ लिया है एंड आफ्टर दैट हमने सिस्टमैटिक uh, सैम्पलिंग भी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। And then we have read about the stratified sampling as well. I guess आपने वो पुराने सेशंस देखे होंगे, अगर आपने सेशंस नहीं देखे हैं तो वो सेशंस देख लीजिएगा। एंड उसमें से रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, बिकॉज दिस Research Aptitude का जो है क्लास हमारा काफ़ी टाइम से चल रहा है, तो अगर आपने कोई भी सेशन मिस किया है तो आप बता दीजिएगा, देख लीजिएगा, मतलब कोई भी आपको डाउट हो नेक्स्ट सेशन में आप पूछ सकते हैं। चलिए, तो आज हम स्टार्ट करेंगे क्लस्टर सैम्पलिंग, जो कि अगेन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग का टाइप है। तो हम प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग पढ़ रहे हैं, जहां हमने सिंपल रैंडम सैम्पलिंग पढ़ लिया, सिस्टमैटिक सैम्पलिंग पढ़ लिया, क्लस्टर स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग पढ़ लिया, और आज पढ़ने वाले हैं क्लस्टर सैम्पलिंग। तो प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में जैसे मैंने आपको बताया था कि सभी का इक्वल चांस होता है कि वो सिलेक्शन हो सके उनका, पॉपुलेशन के जो एलिमेंट्स के वो सैंपल का हिस्सा बन सके, इक्वल चांस है सभी का, तो वो हो जाती है probability sampling. Now in that same line we are going to start with the cluster sampling. क्या होता है क्लस्टर सैम्पलिंग? देखिए, जैसे हमने स्ट्रेटास बनाए थे, स्ट्रेटा क्या थे, ग्रुप थे, सेम तरीके से क्लस्टर्स बनाते हैं। जैसे कहते हैं ना क्लस्टर्स है, क्लस्टर्स क्या ग्रुप है एलिमेंट्स का, सेम तरीके से जैसे स्ट्रेटा होता है वैसे ही क्लस्टर सैम्पलिंग में है। डिफरेंस क्या है वो देखेंगे पहले तो। To select the intact group as a whole is known as cluster sampling. एक ग्रुप के फॉर्म में आप अगर जो सिलेक्शन कर रहे हैं that is the cluster sampling, ठीक है, क्लस्टर्स बना रहे हैं। In the cluster sampling the sampling units contains group of elements जिनको हम क्लस्टर्स कहते हैं, instead of the individual members और the items in the population. Now see, stratified sampling में वो ग्रुप को जैसे हम स्ट्रेटा बोलते थे, सेम तरीके से क्लस्टर सैम्पलिंग में जो ग्रुप होगा उसको हम क्लस्टर्स कहेंगे, ठीक है। Now rather than listing all the elements elementary school children in a given city and randomly selecting 15% of these students from the sample, a researcher lists all the elementary schools in the city, selects at random 15% of these clusters of units and uses all the children in the selected group. Okay, now see क्या हुआ, इसका एक एग्जाम्पल दिया है कि जैसे मान लीजिए एक रिसर्चर है, आप ही रिसर्चर है, आपको एक स्टडी करना था, जो भी एलिमेंट्री स्कूल्स होते हैं बेसिक, उनके जितने भी बच्चे होते हैं उन पे स्टडी करना है, तो आपको पंद्रह परसेंट सैंपल चाहिए था। तो आपके पास ऑप्शन क्या था कि मान लीजिए वहाँ लाखों बच्चे हैं, ठीक है, तो आपने सभी बच्चों की लिस्ट बनाई, उसमें से पंद्रह परसेंट बच्चे सेलेक्ट कर लिए। एक तो तरीका ये था आपका सिंपल रैंडम सैम्पलिंग। नाउ दूसरा तरीका जो कि क्लस्टर सैम्पलिंग है, आपने क्या किया, लिस्ट बनाई स्कूल्स की, ठीक है, स्कूल्स की लिस्ट बना के उसमें से पंद्रह परसेंट स्कूल्स को आपने सेलेक्ट कर लिया और उनको उस स्कूल के जो सिलेक्टेड स्कूल्स हैं उसके पूरे जो आपके बच्चे थे वो सिलेक्ट कर लिए। मतलब क्लस्टर्स जो हैं, क्लस्टर्स में हमने सिलेक्शन किया पंद्रह परसेंट और जो सिंगल क्लस्टर में एलिमेंट्स हैं उनको एज अ होल हमने ले लिया, ठीक है। चलिए ना, क्लस्टर्स जो होते हैं वो इंटरनली हेट्रोजीनियस होते हैं और एक्सटर्नली होमोजीनियस। अगर आपने लास्ट जो सेशन था जिसमें स्ट्रेटिफाइड में मैंने बताया था, स्ट्रेटिफाइड में मैंने बहुत आसान तरीके से समझाया था कैसे होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस का क्या मतलब होता है। सेम तरीके से हेट्रोजीनियस होते हैं इंटरनली। देखिए, just give me one second, जैसे हमने देखा था कि जब हम स्ट्रेटिफाइड की बात कर रहे थे तो स्ट्रेटिफाइड में क्या था, इंटरनली तो क्या थे वो होमोजीनियस थे और एक्सटर्नली हेट्रोजीनियस थे। यहां जो होता है क्लस्टर सैम्पलिंग में वो बिल्कुल अपोजिट है। कैसे अपोजिट है? क्लस्टर सैम्पलिंग में इंटरनली देखें तो वो होता है हेट्रोजीनियस और एक्सटर्नली होते हैं होमोजीनियस। चलिए देखेंगे एग्जाम्पल के थ्रू। जैसे मैंने आपको बताया था कि क्लास में स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जैसे हमने देखा था कि मान लीजिए हमें कोई टेंथ क्लास के बच्चों का सैम्पलिंग करना है, ठीक है, उनमें से बच्चे हमें पिक करने हैं, तो हमने क्या किया था, हमने उनको सेक्शंस में डिवाइड कर दिया था, ठीक है, सेक्शंस में डिवाइड किया या फिर उनको हमने किसी तरह के मे बी गर्ल्स और बॉयज के बेसिस पे डिवाइड किया ग्रुप्स में, गर्ल्स का एंड बॉयज का ग्रुप। तो क्या हुआ था, जो ग्रुप्स थे वो इंटरनली कैसे थे, होमोजीनियस थे। क्यों? क्योंकि जिस ग्रुप में गर्ल्स हैं उसमें सारी गर्ल्स हैं, जिस ग्रुप में बॉयज हैं उसमें सारे बॉयज हैं, तो वो क्या थे, एक्सटर्नली हेट्रोजीनियस थे। अब आप इस एग्जाम्पल को देखिए, मैंने क्या किया, उनको क्लस्टर्स में डिवाइड किया। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने ग्रुप्स बना दिए उनके। मान लीजिए जैसे मुझे ये टेंथ क्लास के बच्चे लेने हैं ऑल ओवर दी सिटी। तो इंस्टेड ऑफ डूइंग कि मैं पूरी लिस्ट बनाऊं बच्चों की, उसमें से रैंडम सैम्पलिंग करूं, तो वो करने की जगह हमने क्या किया, हमने क्लस्टर्स बनाए, बच्चों को स्कूल्स वाइज डिवाइड कर दिया। तो मान लीजिए जैसे स्कूल वन, फिर स्कूल टू, स्कूल थ्री, अब स्कूल फोर, जैसे मान लीजिए चार स्कूल है। अब एग्जाम्पल समझने की कोशिश करिएगा। जैसे हमने कहा इंटरनली हेट्रोजीनियस है, हेट्रोजीनियस मतलब इसमें बॉयज भी हैं गर्ल्स भी हैं, ठीक है। नाउ इंटरनली हेट्रोजीनियस है लेकिन एक्सटर्नली होमोजीनियस कैसे है, क्योंकि हर स्कूल अपने आप में एक ग्रुप है जो कि इंटरनली हेट्रोजीनियस है, लेकिन अगर हम ग्रुप वाइज देखें तो सब ग्रुप एक ही क्राइटेरिया के बेसिस पे बटे हैं। ये ग्रुप में इस पर्टिकुलर स्कूल के, ये ग्रुप में इस पर्टिकुलर, तो वो जो क्राइटेरिया रखा है वो उसको ग्रुप्स को होमोजीनियस बना रहा है, ठीक है, बेस्ड ऑन द कैरेक्टरिस्टिक्स। तो इसीलिए ये हो गया एक्सटर्नली जो होते हैं वो होमोजीनियस होते हैं और इंटरनली हेट्रोजीनियस, क्योंकि जैसे अगर मान लीजिए एग्जाम्पल मैं आपको और दूं, जैसे मान लीजिए हमने इंडिया में अपन ने कंट्री को पूरे कंट्री में स्टडी करना है आपको, तो आपने क्या किया, स्टेट वाइज कर लिया। तो ये जो स्टेट्स हैं इंटरनली कैसे हैं, हेट्रोजीनियस है, इसमें हर तरह की सिटीज होंगी, हर तरह के लोग मिक्सचर हैं। लेकिन अगर आप ये देखो सारे स्टेट्स का आपने लिस्ट किया तो ये ग्रुप्स कैसे हैं, होमोजीनियस है आपस में। वाई? बिकॉज हर एक ग्रुप एक स्टेट कंटेन कर रहा है और हर ग्रुप एक स्टेट कंटेन कर रहा है, तो जाहिर सी बात है हर ग्रुप को आप इक्वली इस तरीके से ट्रीट कर रहे हैं। लेकिन इंटरनली जो मिक्सचर्स हैं उस ग्रुप में वो बहुत मिक्स्ड वैरायटी है, ठीक है। So that is why internally heterogeneous होता है क्लस्टरिंग में और एक्सटर्नली होमोजीनियस। तो ये एक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए स्ट्रेटिफाइड और क्लस्टर सैम्पलिंग में, which is very important. Okay, चलिए नाउ मैरिट्स रीड करते हैं। मैरिट्स क्या होते हैं क्लस्टर सैम्पलिंग के? It may be a good representative of of the population, easy method है, इकोनॉमिकल मेथड है और साथ ही साथ प्रैक्टिकल है और higher highly applicable in the education. Okay, now observations can be used for the inferential purpose. Definitely जैसे हमने देखा कि जो आप सैम्पलिंग uh, से जो कंक्लूजन निकालते हैं, you can generalize those conclusions for the population, वो इन्फरेंशियल पर्पस के uh, तरीके से आपने इस्तेमाल कर लिया। Now demerits, it's not free from the error. Again जैसे मैंने आपको बहुत स्टार्टिंग में ही बताया था, कोई भी आप सैम्पलिंग करो फ्री फ्रॉम एरर नहीं मिलेगा। सो अगर आप मान लीजिए कभी किसी इंटरव्यू में गए और आपसे पूछ लिया गया कि कोई भी आपको कंफ्यूज करने के लिए रिसर्च जो एग्जामिनर है, इंटरव्यूअर है, वो पूछ सकते हैं पर्टिकुलरली किसी भी तरह की सैम्पलिंग का नाम बताते हुए कि इसके डीमेरिट्स बताइए। So few of the things are very common के no of the none of the sampling is free from the error, तो आप ये स्टेटमेंट बोल सकते हैं that yes this kind of a sampling is not free from the error. Okay, and it is not comprehensive in nature as well. Okay, चलिए नाउ लास्ट जो प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग का टाइप है वो है मल्टी स्टेज सैम्पलिंग। तो मल्टी स्टेज क्या होता है? Multi means multiple, okay, stage means This spelling थोड़ा सा गलत हो गया, this is S T A G E, ठीक है। सो मल्टी स्टेज मतलब मल्टी मीन्स मल्टीपल, जैसे step one, this is the step one, then step two and then step three. So ये क्या हो गई, multi stage, why one after the other. चलिए, समटाइम्स क्लस्टर्स और स्ट्रेटास बहुत ज्यादा बड़े होते हैं और उनको जरूरत होती है कि उनको दोबारा किसी स्ट्रेटा या क्लस्टर्स में डिवाइड किया जाए। जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया कंट्री का, हमने इंडिया की बात की, तो अगर आपको सैम्पलिंग कर रहे हैं आप, तो आपने क्या किया, पहले आपने कंट्री को डिवाइड किया स्टेट्स में, ठीक है, जैसे स्टेट वन, स्टेट टू, अभी हमने दो ही स्टेट लेके चले हैं, ठीक है। Now again you are doing what? You are again doing the stratified or the clustering sampling, और आप अगेन उनको फिर डिवाइड कर रहे हैं सिटीज में, सिटी, ओके, जैसे city one, city two, city three, similarly like this over here. तो क्या कर रहे हैं हम, जब मल्टीपल एक चीज, जैसे हमने स्ट्रेटा या क्लस्टर एक बार बनाया, और देखिए स्ट्रेटिफाइड क्लस्टर सैम्पलिंग में कर क्या रहे थे हम, क्लस्टर्स या स्ट्रेटा बनाने के बाद सिंपल रैंडम सैम्पलिंग परफॉर्म कर रहे थे, ओके। नाउ यहाँ क्या हो रहा है, एक बार नहीं, हमने एक से ज्यादा बार स्ट्रेटा या क्लस्टर्स बनाए हैं और उसके बाद हम सिंपल रैंडम सैम्पलिंग करते हैं, ठीक है। That is the difference in the multi stage sampling method, may be two और मल्टी स्टेज। अब आप देखिए, अगर आपने दो बार किया है ऐसा स्टेप फॉर्मेशन तो आप टू स्टेज सैम्पलिंग बोल सकते हैं, लेकिन अगर आप दो से ज्यादा स्टेप्स परफॉर्म किए तो हम इसे मल्टी स्टेज सैम्पलिंग मेथड कहते हैं, ओके, ठीक है। आई होप क्लियर होगा आपको ये। चलिए, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मेथड है जो हम नेक्स्ट सेशन से स्टार्ट करेंगे, तो नेक्स्ट सेशन के लिए कल साथ में जुड़े रहिएगा क्लास में। एंड आई होप आज का ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। So non probability sampling methods हम कल से स्टार्ट करेंगे। एंड अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो please do like the video, channel को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए सो that आपको नेक्स्ट क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाए। और टेलीग्राम चैनल का नाम ये है let's crack NTA UGC NET, यहाँ और भी सभी एजुकेटर्स हैं ज्वाइंड, और हमारा जो भी नेक्स्ट क्लास होता है उसका लिंक हम यहाँ पोस्ट करते हैं, तो आप यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे हम डायरेक्टली आप लोग लिंक के थ्रू आ सकते हैं। अदरवाइज आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब भी किया है तो अपकमिंग सेशंस में आपको दिखेगा, और जो भी नेक्स्ट क्लास स्टार्ट होता है तो नोटिफिकेशन आ जाएगा अगर आपने टर्न ऑन किया होगा नोटिफिकेशन को। और प्लस प्रोग्राम पे जल्दी से जुड़ जाइए because all the top educators are there, new batches start हो चुके हैं। तो प्लस पे टेन परसेंट का डिस्काउंट आप अवेल कर सकते हैं मेरा कोड इस्तेमाल करके सी एच ए आर यू, और पेमेंट के आपको मल्टीपल ऑप्शंस दिख जाएंगे। नेट बैंकिंग अवेलेबल है, debit card, credit card, no cost E M I का ऑप्शन अवेलेबल है, क्रेडिट क्रेडिट कार्ड पे भी है और नो कॉस्ट ई एम आई का अवेलेबल है डेबिट कार्ड पे भी एच डी एफ सी के, तो आप वो चेक कर सकते हैं। और स्पेशल क्लास को, जो फ्री क्लास है आप लोगों के लिए, फ्री क्लास, स्पेशल क्लास वो अनलॉक कर सकते हैं using the same code. Okay, और इसके अलावा आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, अनअकैडमी पे जाइए, प्रोफाइल बना लीजिए जल्दी से अपना, और लॉगिन करने के बाद मेरा प्रोफाइल सर्च कर सकते हैं Charu Goyal के नाम से। फॉलो बटन दबाएगा मेरी प्रोफाइल पे, जिससे कि मेरा जो भी नेक्स्ट क्लास शेड्यूल होता है स्पेशल क्लास, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ओके, चलिए, so till then take care, bye bye, thank you and see you tomorrow सुबह साढ़े आठ बजे। Do not forget to join the session and have a very nice day and good luck with the preparations guys. Thank you, take care, bye bye.